हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने परिवार Maths Vatika में। हम लोग देख रहे हैं मैथ का प्रैक्टिस सेशन और आज देखेंगे सेट नंबर नौ। इस सीरीज के पीछे जो भी क्लासेज हुई है उसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से जाकर के आप पीछे के क्लासेस को देख सकते हैं। साथ ही साथ आप प्ले स्टोर से Maths Vatika 2.0 इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके हमारे साथ जो हमारा पेड बैच चल रहा है उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। मैथ के लिए भी आपको ब्रह्मास्त्रा बैच चल रहा है, जो कि अगर आप बेसिक से मैथ सीखना चाहते हैं तो वह बहुत ही बेस्ट बैच होगा। आइए शुरुआत करते हैं आज के क्लास की। जो भी आपका क्लासेज यहाँ पे हो रहा है उसका जो पीडीएफ है वह आपको मिल जाएगा Maths Vatika टेलीग्राम चैनल के ऊपर। तो उस चैनल को भी मतलब टेलीग्राम को भी ज्वाइन करके वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करके बाकी का आप प्रैक्टिस करते रहिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस यहाँ पे कराए जा रहे हैं और ख़ास तौर से जो नया पैटर्न क्वेश्चन का है उसी के ऊपर आधारित क्वेश्चंस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। देखिएगा क्या है पहला क्वेश्चन। बोला है कि एक लॉन रो, रोलर एक घंटे में बीस चक्कर लगाता है। एक रोलर है, है ना, वह क्या करता है, एक घंटे में बीस चक्कर लगाता है। रोलर है मतलब कुछ इस प्रकार से होगा और एक घंटे में बीस चक्कर। आगे बोला है कि 25 मिनट के दौरान यह कितना रेडियन चलेगा, 25 मिनट में कितना रेडियन चलेगा। तो सबसे पहले एक चीज देखिए, यह 20 चक्कर लगाता है कितने समय में, 20 चक्कर लगाता है यह आपका एक घंटे में। कितने समय में, एक घंटे में, यानी कि 60 मिनट में। तो एक मिनट में 20 बट्टा साठ चक्कर लगाएगा। हमें यह बताना है कि 25 मिनट में कितना चक्कर, तो हम गुना क्या करेंगे, गुना करेंगे हम लोग 25 मिनट से। इससे क्या निकल जाएगा कि यह 25 मिनट में कितना चक्कर आपका लगा देगा। आइए इसको सोल्व करते हैं। यहाँ से इसको काट लेते हैं, 20 से काटेंगे 20 तिया 60, यानी कि 25 बट्टा तीन चक्कर लगाएगा। तो 25 बट्टा तीन चक्कर। अब हमें क्या बताना है इस क्वेश्चन में कि कितना रेडियन चलेगा, यानी हमें इसको पाई के फॉर्म में कन्वर्ट करना है। तो जब यह एक चक्कर चलेगा तो कितना डिग्री का कोण बनाएगा, एक चक्कर चलने का मतलब है कि सर्किल बनाएगा और सर्किल बनाने का मतलब है कि 360 डिग्री, और 360 का मतलब होता है 2 पाई। तो एक चक्कर में यह 2 पाई डिग्री चलेगा, तो इतना चक्कर में इतना गुने 2 पाई। दो से 25 में गुना कर लीजिए कितना होगा 50, तो 50 पाई ऊपर में और नीचे में क्या हो जाएगा 3, तो 50 पाई बटा तीन इतना रेडियन कोण जो है यह आपका चलेगा। यहाँ क्या दे रखा है कि एक घंटे में 20 चक्कर, तो 20 चक्कर लगाता है कितना मिनट में, 60 मिनट में। तो 20 बट्टा साठ करेंगे, इससे क्या निकलेगा, एक मिनट में कितना चक्कर। हमें क्या बताना है 25 मिनट में कितना चक्कर, तो गुना करेंगे 25 से, इससे क्या निकला कि 25 मिनट में यह 25 बट्टा तीन चक्कर लगाएगा। हमें क्या बताना है कि कितना रेडियन चलेगा, मतलब इसका माप हमें रेडियन में बताना है। तो एक चक्कर चलने का मतलब है कि सर्किल बनाएगा, सर्किल बनाने का मतलब 360 डिग्री, 360 डिग्री को पाई के रूप में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा 2 पाई। तो एक चक्कर में यह 2 पाई रेडियन चलेगा, तो इतने चक्कर में इतना गुने 2 पाई यानी 50 पाई बट्टा तीन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। आगे चलिए, अगला देखिए, बोला है एक समलंब का क्षेत्रफल 160 सेंटीमीटर स्क्वायर है। कितना है? 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। यह जो डाटा है वह आपका गलत है, यह स्क्वायर ऊपर होना चाहिए। आगे आगे देख लीजिए और क्या डाटा दिया है इसमें। अब बोला है कि यदि समानांतर भुजाओं की लंबाई 20 सेंटीमीटर और 12 सेंटीमीटर, तो समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी बताइए। देखिए जब भी बात हम लोग समलंब का करते हैं ना, समलंब का करते हैं तो समलंब चतुर्भुज में क्या होता है कि दो भुजा समानांतर होता है। जैसे एक यह वाला भुजा और एक यह भुजा, यह दोनों क्या होगा, समानांतर होता है। और बाकी का दो भुजा जो आपका बचा है, एक तो इधर वाला और एक इधर वाला, यह असमानांतर होता है। समानांतर मतलब इन दोनों भुजाओं के बीच का दूरी चाहे जहां से आप मापिए, लंब दूरी एक समान होगा, जबकि इन दोनों भुजाओं के बीच का दूरी देखिए ऊपर में कम है और नीचे में क्या है, ज्यादा। तो समलंब चतुर्भुज का क्या होता है, दो भुजा समानांतर और साथ ही दो भुजा असमानांतर होता है। आगे आगे देख लीजिए क्या बोला है, इसका क्षेत्रफल 160, बोला है समानांतर भुजाओं की लंबाई 20 और 12, समानांतर भुजाओं की लंबाई 20 और 12 सेंटीमीटर, तो जो बड़ा वाला होगा वह 20 सेंटीमीटर और छोटा वाला जो होगा वह 12 सेंटीमीटर। आगे बोला है समानांतर भुजाओं के बीच की लंब दूरी, तो यही तो होगा इसके बीच बीच का लंब दूरी, तो इसको हम लोग मान लेते हैं लंब दूरी है, यहां से ले ले या यहां से ले ले एक ही बात है, इसको हम एच मान लेते हैं, ठीक है। क्षेत्रफल दे रखा है। तो समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, समलंब चतुर्भुज का क्षेत्रफल होता है एक बट्टा दो गुने समानांतर भुजाओं का योग, तो 20 और 12 है, समानांतर भुजाओं का योग कितना हो जाएगा 32 गुना ऊंचाई, ऊंचाई कितना है एच, यही होता है समलंब का क्षेत्रफल। एक बट्टा दो गुने दोनों समानांतर भुजाओं का योग गुना उसके बीच का दूरी, समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी जिसको हम लोग ऊंचाई से डिनोट करते हैं, यह इसका क्षेत्रफल हो जाएगा। जबकि क्वेश्चन में इसका क्षेत्रफल कितना दे रखा है 160 सेंटीमीटर स्क्वायर। सोल्व इसको कर लीजिए, अगर आप इसको काटते हैं गौर कीजिएगा, दो से तो कितना हो जाएगा 16 बार में कटेगा, 16 से इसको काटते हैं कितना बार में कट जाएगा 10 बार में, तो h का वैल्यू यहाँ पे आपका कितना आ गया 10, h का वैल्यू 10 यानी कि समानांतर भुजाओं के बीच की दूरी आपका यहाँ पे 10 हो जाएगा। तो समलंब से क्वेश्चन अक्सर देखने को एग्जाम में मिलता है, अगर कभी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो उसको आप बहुत ही आसानी से ऐसे बना सकते हैं। आगे चलिए, हमें बताना है कि निम्नलिखित भिन्नों में सबसे बड़ा भिन्न कौन सा है, सबसे बड़ा भिन्न बताना है। तो बड़ा छोटा कैसे निकालेंगे, बड़ा छोटा निकालने के लिए एक छोटा सा ट्रिक यूज करेंगे। आप देखिए किसके अंश और हर का अंतर कितना का है सबका, तो 8 और 11 में 3 का अंतर। यहाँ पे देखिए यहाँ अंतर कितना का है अंश और हर में 3 का, यहाँ अंतर 15 और 19 कितना का है 4 का है, यहाँ अंतर 1 का, और इसमें अंतर कितना का है 21 का, सॉरी 8 का अंतर है। आपको एक छोटा सा काम करना है, सबके अंतर को बराबर करना है। तो सबके अंतर को बराबर करने के लिए 3 4 1 8 का कॉमन मल्टीपल हम खोजेंगे। तो 3 4 1 8 का कॉमन मल्टीपल क्या होगा, ऐसा कौन सा नंबर है जो तीन तीन चार एक आठ सबसे कटेगा, वह नंबर है आपका 24। तो सबके अंतर को 24 करिए। तो यहाँ अंतर 24 करने के लिए 3 है, 24 बनाने के लिए 8 से गुना, और जिससे भी गुना करना है सिर्फ ऊपर वाले में, तो आठ अट्ठे चौंसठ हो जाएगा यह मान। यहाँ देखिए 4 को 24 बनाने के लिए 6 से गुना, तो 15 में 6 से गुना करिए, यह आपका 90 हो जाएगा।
इसको 24 बनाने के लिए 24 से गुना तो 24 चौके छियानवे ऊपर वाले में गुना कर लीजिए। इसको 24 बनाने के लिए देखिए तीन से गुना तो 13 में तीन से गुना करिए, तेरह तिया उनचालीस, यानी सबके अंतर को 24 बनाने के लिए किससे गुना करना पड़ेगा, इसमें आठ से, ऊपर भी आठ से गुना नीचे भी आठ से गुना, तो नीचे वाले में करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ ऊपर में कर लीजिए। चौबीस बनाने के लिए छः से गुना, क्योंकि अंतर चार का है, छः से गुना, तो छः से गुना हम क्या करेंगे, ऊपर वाले में पंद्रह छक्के नब्बे, यहाँ एक है, एक को चौबीस बनाने के लिए चौबीस से गुना, ऊपर वाले में कितना हो जाएगा छियानवे, यहाँ अंतर आठ का है, आठ को चौबीस बनाने के लिए तीन से गुना, सिर्फ ऊपर वाले में। अब जिसका ऊपर में वैल्यू बड़ा दिख रहा है वही भिन्न बड़ा होगा, जिसका ऊपर में छोटा दिख रहा है वह भिन्न छोटा हो जाएगा। तो सबसे बड़ा मान क्या दिख रहा है हमें, छियानवे, किसके सामने, चार बट्टा पाँच के सामने, तो चार बट्टा पाँच इस क्वेश्चन का आपका क्या होगा, सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़िए, अगला सवाल देख लीजिए। यहाँ देख लीजिए क्या है, बोला है कि इस निरंतर भिन्न को सरल बनाने का के बाद मान क्या होगा, मतलब इस भिन्न को हमें सोल्व करना है। देखिए ऐसा भिन्न सोल्व करने का एक छोटा सा ट्रिक होता है, क्या ट्रिक है गौर से देखिएगा। ये जो लास्ट वाला मान है उसको आप यहाँ पे लिख लीजिए, क्या मान है, एक है और चार है, लास्ट वाले वैल्यू को एक बट्टा चार है तो एक बट्टा चार लिख लीजिए। अब बाकी देख लीजिए, यहाँ पूर्णांक में मान क्या क्या है, दो है, तीन है, दो है, कितनी बार है, तीन बार, तो यहाँ पे हम तीन पॉइंट बनाएंगे, एक दो तीन, तीन पॉइंट बना दिए। अब यहाँ दो है, फिर तीन है, दो है, तो हम क्या लिखेंगे, पहली बार दो, उसके बाद तीन और उसके बाद क्या है, उसके बाद दो है। अब क्या करना है आपको, एक छोटा सा काम करना है कि इससे गुना करना है और पीछे वाले वैल्यू को दो जोड़ते चलिए, तो दो चौके आठ, आठ और एक नौ हो जाएगा। तीन से गुना करिए नौ तिया सत्ताईस और चार, यहाँ पे इकतीस लिखेंगे। दो से गुना करिए इकतीस गुना बासठ और नौ कितना हो जाएगा, इकहत्तर। अब लास्ट का जो दोनों वैल्यू बचा है उसको आप भिन्न के रूप में लिख दीजिए, इकतीस इकहत्तर है तो इकतीस बट्टा इकहत्तर लिख दीजिए, यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इकतीस बट्टा इकहत्तर। रिपीट कर रहे हैं अपनी बात को, ध्यान से समझिएगा। जो लास्ट वाला मान है वह जैसे है वैसे ही लिख दीजिए, एक और चार है तो रहने दीजिए। अब इसको देख लीजिए, यहाँ पे देखिए दो तीन दो कितनी बार आया, तीन बार, तो पहले यहाँ ऊपर में लिखेंगे दो, फिर तीन और फिर क्या लिखेंगे, दो लिखेंगे। इससे आपको इसमें गुना करना है और पीछे का नंबर जोड़ देना है। तो देखिए दो चौके आठ और इधर वाला नंबर जोड़िए कितना हो जाएगा, नौ। अब इस नौ में इससे गुना करिए, तीन नवा सत्ताईस, पीछे वाला जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, इकतीस। अब इस इकतीस में दो से गुना करिए तो दो गुना इकतीस बासठ, पीछे वाला ऐड करिए कितना हो जाएगा, इकहत्तर हो जाएगा। तो इकतीस बट्टा इकहत्तर किसका मान हो गया आपका, इस पूरे का, इस पूरे का मान कितना हो गया, इकतीस बट्टा इकहत्तर हो गया। यही आपके सवाल का क्या होगा, सही जवाब होगा। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए सब किस फॉर्म में है, सब भाग के रूप में है। तो जब भाग के रूप में रहे तो ऊपर वाला जो वैल्यू है उसको तो छोड़ दीजिए और बाकी सभी को गुना करके नीचे लिख दीजिए। तो देखिए पाँच चौके बीस, पंचे सौ गुना तीन कितना हो जाएगा, तीन सौ। तो दो सौ चालीस बट्टा तीन सौ, यही आपके क्वेश्चन का आंसर होगा। यहाँ जो वैल्यू दिख रहा है इसको ऊपर, बाकी जो भी है उसको गुना करके आप नीचे रख दीजिए। ठीक है, ये छोटा सा ट्रिक है ऐसे क्वेश्चन को सोल्व करने का।
जीरो से तो जीरो कैंसिल होगा और छः से काटेंगे तो छः चौके चौबीस और छः पंचे तीस हो जाएगा, यानी कि चार बट्टा पाँच यही आपके सवाल का सही जवाब होगा, चार बट्टा पाँच विकल्प ए आंसर। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। यहाँ देखिए, यह आपका क्वेश्चन जो है वह बोर्डमास से बनेगा। बोर्डमास में क्या होता है, बोर्डमास आपका कैलकुलेशन का एक सीक्वेंस है जिससे हमें यह पता चलता है कि पहले हमें किसका क्रिया करना है। बोर्डमास में बी का मतलब है कि सबसे पहले आपको ब्रैकेट्स का क्रिया करना है। ब्रैकेट्स में कितने तरीके का ब्रैकेट मिलेगा, चार तरीके का। एक तो लाइन ब्रैकेट मिलेगा, इस तरीके से नंबर्स के ऊपर मिलेगा, फिर स्मॉल ब्रैकेट है, फिर करली ब्रैकेट है, फिर बड़ी ब्रैकेट है। सबसे पहले आपको इस ब्रैकेट का काम करना है जिसका नाम क्या है आपका, इसका नाम है लाइन ब्रैकेट, सबसे पहले इसका काम। उसके बाद ओ का मतलब होता है ऑफ, ऑफ का मतलब, ऑफ का मतलब होता है का, यानी उसके बाद का का क्रिया। फिर यहाँ डिवीजन है, मल्टीप्लिकेशन है, एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, यह चीज़ तो आप जानते हैं। भाग, गुना, प्लस, माइनस। हमें ध्यान रखना है पहले ब्रैकेट, उसके बाद ऑफ। ऑफ का मतलब ही गुना ही होता है, लेकिन इसका क्रिया भाग से पहले, और भाग फिर गुना फिर प्लस फिर माइनस, इस तरीके से। आइए अब इस क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। पहले ब्रैकेट, ब्रैकेट में भी सबसे पहले हम लोग लाइन ब्रैकेट देख लीजिए, यहाँ लाइन है तो इसको सोल्व करेंगे तो 16 में से 8 माइनस करिए, क्या होगा, 8 हो जाएगा। इसका मान कितना हो गया, 8। अब भाग का क्रिया करिए तो 60 में भाग करेंगे 5 से कितना हो जाएगा, 60 में 5 से भाग करिएगा, इसका वैल्यू आपका हो जाएगा 12, यह हो गया आपका 12। तो 12 गुना 8 भगा 2 भगा 3, तो 8 में 2 से भाग करेंगे 4 और 4 में भाग करेंगे 3 से 4 बट्टा तीन, तो इधर मान हो गया आपका 12, अड़तीस माइनस इधर मान क्या है, इधर मान है आपका 12 और गुना इधर क्या है आपका चार बट्टा तीन है। सोलह पढ़िए, तीन चौके बारह, चार चौके सोलह, अड़तीस में से सोलह माइनस करिएगा कितना हो जाएगा, बाईस हो जाएगा। आंसर विकल्प सी। यहाँ पे देखिए आठ में दो से भाग करिएगा चार, चार में भाग करिएगा तीन से तो चार बट्टा तीन, तो चार बट्टा तीन, इधर मान है बारह, बारह गुने चार बट्टा तीन, यहाँ बारह और इस पूरे का मान चार बट्टा तीन, बारह गुने चार बट्टा तीन और इसमें से हमें माइनस करना है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे तिगुना करने पर पंद्रह, पाँच, पंद्रह और पैंतीस से भाग देने पर शेषफल शून्य बचे। यानी हमें एक ऐसा नंबर यहाँ पे पता करना है जो पाँच, पंद्रह और पैंतीस तीनों से कटेगा। तो पाँच, पंद्रह और पैंतीस तीनों से कटने वाला, चूंकि इस तीनों से भाग करने पर शेष शून्य किसमें बचेगा, जो इस तीनों से कटने वाला नंबर होगा। तो पाँच, पंद्रह और पैंतीस से कटने वाली सबसे छोटी संख्या इसका एलसीएम हो जाएगा जो कि होगा एक सौ पाँच। आप बोलोगे सर इतना जल्दी कैसे निकाल दिए, तो जब भी एलसीएम निकालना होगा तो सबसे बड़का को पकड़िए और इसका पहाड़ा तब तक पढ़िए जब तक छोटका सब ना काटे। तो पैंतीस को पाँच, पाँच काट रहा ही नहीं काटा, पैंतीस दूना सत्तर, सत्तर को ही काटेगा ही नहीं, पैंतीस तरीके एक सौ पाँच, एक सौ पाँच को ये भी काटेगा, ये भी काटेगा, तो एलसीएम एक सौ पाँच हो गया। अब हमें क्या बताना है, हमें यह बताना है कि ऐसा छोटा से छोटा संख्या बताइए जिसको तिगुना करने पर इन सबसे कटे।
तो यह जो नंबर है, यह जो नंबर है वही इन सबसे कटेगा। तो हमें एक ऐसा नंबर बताना है जिसको तिगुना करने पर इतना है। तो ऐसा कौन सा नंबर है जिसको तिगुना करने पर 105 आएगा? वह नंबर हो जाएगा 105 बट्टा तीन, क्योंकि 105 बट्टा तीन को ही तो तिगुना करिएगा तो 105 आएगा, है ना। तो वह नंबर 105 बट्टा तीन, तो आपका आंसर 105 बट्टा तीन होगा। 105 में तीन से भाग करिए, क्या हो जाएगा आपका आंसर? 35 हो जाएगा। इस बात को थोड़ा ध्यान रखिएगा। बोला है वह छोटी से छोटी संख्या बताइए जिसे तिगुना करने के बाद वह पाँच पंद्रह पैंतीस से कटे। तो पाँच पंद्रह पैंतीस से भाग करने पर शेष शून्य, मतलब पाँच पंद्रह पैंतीस से कटे, तो पाँच पंद्रह पैंतीस से कटने वाला सबसे छोटा संख्या इसका एलसीएम यानी 105 होगा। तो 105 ऐसा सबसे छोटा नंबर है जो इस तीनों से कटेगा। अब बोला है कि ऐसा सबसे छोटा नंबर बताइए जिसको तिगुना करने पर इन सबसे कटे, मतलब इन तीनों से कटने वाला नंबर 105 है, तो किसको तिगुना करेंगे तो 105 आएगा, 105 बट्टा तीन को, तो आंसर हो जाएगा 35। आगे देख लीजिए, बोला है तीन घंटियां एबीसी क्रमशः पंद्रह चौबीस बयालीस सेकेंड पे बजती है। यदि वे सभी सुबह आठ बजे एक साथ बजी हो और उसी सुबह आठ बजे आठ बजे से सुबह दस बजे के बीच वे सभी घंटियां कितनी बार एक साथ बजी होंगी, जबकि सुबह आठ बजे बजने वाली घंटी को गणना में शामिल किया गया है। सवाल यहाँ पे यह है कि तीन घंटी है जिसमें से एक के बजने का अंतराल है चौबीस सेकेंड, दूसरे के बजने का अंतराल है बयालीस और तीसरे के बजने का अंतराल क्या है आपका यहाँ पे पंद्रह है ना। तो पंद्रह चौबीस और बयालीस सेकेंड के अंतराल पर तीन घंटियां जो है वो आपस में बजता है। यह किस फॉर्म में डाटा है? सेकेंड के रूप में, ध्यान रखना है, ठीक है। तो हमें यह बताना है कि आठ से दस के बीच में यह कितना बार बजेगा। तो सब, तो हम लोग इसका एलसीएम निकालते हैं। जब भी सवाल ऐसा रहे कि कितना बार एक साथ बजेगा, कब एक साथ जलेगा, कब एक साथ बुझेगा, ऐसे सभी क्वेश्चन को को सोल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसका एलसीएम लेते हैं। तो पंद्रह चौबीस बयालीस, इस बात को थोड़ा समझिएगा। घंटियों के बजने का अंतराल है पंद्रह पंद्रह सेकेंड पर पहला घंटी, यानी इसको अभी बजाइएगा फिर पंद्रह सेकेंड बाद बजेगा, फिर पंद्रह सेकेंड, फिर पंद्रह सेकेंड, इस तरीके से बजता जाएगा। इसको आप चौबीस सेकंड पर बजा रहे हैं वो अभी बज रहा है, फिर चौबीस सेकंड बाद, फिर चौबीस सेकंड बाद। इसको बयालीस सेकंड में बजा रहे हैं वो अभी बज रहा है, फिर बयालीस सेकंड, फिर बयालीस सेकंड, इस तरीके से बजेगा। तो सब मिलके एक साथ कब बजेगा? इसके एलसीएम के बराबर। तो इसका एलसीएम आपका हो जाएगा 840, और 840 किस फॉर्म में है? सेकेंड के रूप में। तो 840 सेकेंड पर ना यह सभी घंटी एक साथ बजेगा। जैसे हम आपसे कहे कि तीन घंटी है जिसमें से एक के बजने का अंतराल है एक एक मिनट, दूसरा का दो दो मिनट, तीसरा का तीन तीन मिनट, कब एक साथ बजेगा? तो एक मिनट वाला है वो प्रत्येक एक मिनट पर बजेगा, यानी एक मिनट में, दो मिनट में, तीन मिनट में, चार मिनट में, पाँच मिनट में, छः मिनट में, चूंकि इसके बजने का बजने का अंतराल एक एक मिनट है। दो मिनट वाला दो मिनट में, फिर चार मिनट में, फिर छः मिनट में, फिर आठ में, फिर दस में, फिर बारह में, हर दो दो मिनट में बजेगा। तीन मिनट वाला तीन में, फिर छः में, फिर नौ में, फिर बारह में, फिर पंद्रह में, फिर अठारह में, इस तरीके से। तो आप देखिए कि कितने समय बाद सभी घंटी एक साथ बज जाता है। तो देख लीजिए छः सेकेंड पर यह भी बजेगा, छः सेकेंड पर यह भी बज जाता है और छः सेकेंड पर यह भी बजता है। यानी छः सेकेंड जैसे ही, छः मिनट जैसे ही होगा तो तीनों घंटी आपको एक साथ बजता हुआ नजर आ जाएगा।
तो ऐसा सवाल जब भी रहे कि कब एक साथ बजेगा तो हम सीधे क्या कर सकते हैं, एक दो तीन का एलसीएम ले लेंगे, एक दो तीन का एलसीएम क्या हो जाएगा छः, यानी छः सेकेंड पर यह सभी एक साथ बज उठेगा। तो वैसे ही इन सब का एलसीएम 840, तो 840 सेकेंड में सभी घंटी एक साथ आपका बज जाएगा। अब 840 सेकेंड को हम क्या करना चाह रहे हैं, मिनट में बदलना चाह रहे हैं, तो कैसे बदल सकते हैं? इसमें अगर आप 60 से भाग करिएगा तो यह आपका मिनट में बदल जाएगा। तो 60 से भाग करिए, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा और छः से काटेंगे, छः कम छः क्या बचेगा, दो चौबीस, छः चौके छः चौके चौबीस, यानी कि चौदह मिनट में सभी घंटी जो है वह आपका एक बार बजता है। सवाल क्या पूछा है कि आठ से दस के बीच में कितना बार बजेगा, तो चौदह मिनट में एक बार, तो आठ से दस में दो घंटा, दो घंटा का मतलब 120 मिनट, तो 120 मिनट में कितना बार बजेगा, तो जब 14 मिनट में एक बार बजता है तो 120 मिनट में कितना बार, 14 देख लीजिए, 120 को 120 को काटने के लिए 14 का पहाड़ा कितना बार पढ़ सकते हैं, आठ बार, चौदह अठे एक सौ बारह, हर चौदह मिनट पर एक बार, तो पंद्रह मिनट में कितना, एक बार ही ना, तो चौदह का पहाड़ा इसको काटने के लिए कितना बार पढ़ सकते हैं हम लोग, आठ बार, चौदह अठे एक सौ बारह, उसके बाद आठ बढ़ जाता है, लेकिन पूरा का पूरा चौदह मिनट तो नहीं है कि एक बार और बजेगा, तो आठ बार तो इधर हो गया, और क्वेश्चन में ऐसा बोल रखा है कि एक बार शुरू में, तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा आठ प्लस एक बार शुरू में बजाया था, यानी कि कुल मिला के नौ बार यह सभी घंटी जो है वो आपस में बजेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले सवाल में। यहाँ देखिए, दो धनात्मक पूर्णांकों का योगफल पचपन, महत्तम और लघुत्तम का लघुत्तम क्रमशः पांच और एक सौ बीस, तो उसके व्युत्क्रमों का योगफल। जब भी किसी नंबर के व्युत्क्रमों का योग निकालना होगा, जैसे हम आपसे कहें कि ए और बी के व्युत्क्रमों का योग बताइए, तो ए और बी के व्युत्क्रमों का योग देख लीजिए क्या होगा, यह हो जाएगा आपका ए प्लस बी बट्टा ए बी के बराबर। कोई दो नंबर लीजिए, उसके व्युत्क्रमों का योग निकालना होगा तो उसका योगफल ऊपर और गुणनफल नीचे रख दीजिएगा। जैसे x और y के व्युत्क्रमों का व्युत्क्रमों का योग बताइए, व्युत्क्रमों का योग होगा x plus Y बट्टा x गुना y, x plus Y बट्टा x गुना y। क्यों ऐसा होगा देख लीजिए, अगर हम आपसे कहे कि भाई x और y के व्युत्क्रम का योग बताइए, तो x का व्युत्क्रम एक बट्टा x हो जाएगा, y का व्युत्क्रम एक बट्टा y हो जाएगा। जब आप इसको जोड़िएगा तो x और y का एलसीएम xy होगा, इधर आपका x आ जाएगा, इधर आपका y आ जाएगा, y plus x, x plus y एक ही बात है, तो x plus y into x y आ जाता है। ठीक है, तो व्युत्क्रमों का जब भी योग निकालना होगा तो ऊपर में हम उसका योग लिखेंगे, नीचे में उसका गुणनफल। तो दो धनात्मक पूर्णांकों का योगफल पचपन है, तो संख्याओं का योग तो पचपन दे रखा है, तो पचपन हम ऊपर लिख दिए और नीचे में इसका गुणनफल। तो गुणनफल नहीं पता है लेकिन उसका एचसीएफ और एलसीएम उन दोनों संख्या का पता है, और किसी दो संख्या का गुणनफल उसके एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर होता है, मतलब नीचे में उस दोनों संख्या का गुणनफल हो गया। जिन दोनों के व्युत्क्रमों का योग निकालना है, ऊपर में उसका क्या है, ऊपर में उसका योग है और नीचे में क्या है इसका, नीचे में उसका गुणनफल। आप बोलोगे कि यह तो एचसीएफ और यह एलसीएम है, तो एचसीएफ और एचसीएम के एचसीएफ और एलसीएम के गुणनफल के बराबर ही दो संख्याओं का गुणनफल होता है। अब पाँच से इसको काट लीजिए, पाँच से काटिएगा कितना हो जाएगा ग्यारह, यानी ग्यारह बट्टा एक सौ बीस। आंसर आपका इस क्वेश्चन का क्या होगा, विकल्प बी। आगे देखिए, कुछ छात्रों ने पिकनिक की योजना बनाई, भोजन के लिए बजट जो है वो पाँच सौ रुपये था, लेकिन उनमें से पांच जाने में विफल रहे। इस प्रकार प्रत्येक सदस्य के लिए भोजन की लागत पाँच रुपए की वृद्धि हो गई। यानी पहले देख लीजिए पाँच सौ रुपये है ना, पाँच सौ रुपये है। अब हुआ क्या है कि पहले जो है मान लेते हैं कि एक्स छात्र जो है वो आपका जाने वाला था, तो पाँच सौ रुपया अगर एक छात्र में बटेगा तो पाँच सौ बट्टा एक्स एक्स सबको देना पड़ेगा। अगर हम आपसे कहें कि पाँच सौ रुपया अगर पांच छात्र को देना पड़ेगा तो प्रत्येक को पाँच सौ बट्टा पाँच यानी सौ सौ रुपये देना पड़ेगा। तो पहले खर्च इतना आना था, बाद में पांच पांच छात्र नहीं गया, यानी जो पाँच सौ देख रहे हैं ना, इसमें से जो है यह जो राशि है अब x minus पाँच व्यक्ति में बांटा गया, तो यह वैल्यू तो बड़ा हो जाएगा, तो बड़ा वाला वैल्यू हम पहले लिख देते हैं। बड़ा वाला वैल्यू हम क्या करते हैं, पहले लिख देते हैं, और छोटा वाला वैल्यू हम क्या करेंगे, बाद में लिख देंगे। ठीक है, अब इससे क्या हुआ कि इस दोनों में जो है अंतर जो आया है, लागत में जो अंतर आया है वह कितना का आ गया है, पांच रुपए का। तो पांच रुपया का वृद्धि हो गया, मतलब लागत में अंतर कितना का आ गया, पांच का आ गया। थोड़ा ध्यान से समझिएगा, रिपीट कर रहे इस बात को। पहले कितना छात्र जाने वाला था, एक्स छात्र। तो अगर एक्स छात्र जाने वाला था तो पांच सौ रुपया अगर एक्स छात्र को देना पड़ेगा तो प्रत्येक को कितना देना पड़ेगा, पांच सौ बट्टा एक्स। पांच छात्र अब कम गया, अब यह पांच सौ रुपये एक्स माइनस पांच छात्रों में बचे बटेगा, तो अब सबको चार्ज ज्यादा देना पड़ेगा। कितना ज्यादा, तो इस वाला जो यह वाला जो चार्ज है वह इससे पांच ज्यादा है। अब यहां से हम क्या करेंगे कि बाई ऑप्शन इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। बाई ऑप्शन सोल्व करने के लिए नहीं जाएंगे, इसको ऑप्शन से देखिए कि x के जगह ऐसा कौन सा वैल्यू रखे जिससे इसका डिफरेंस पांच का आ जाए। तो x के जगह अगर आप 25 रखते हैं, देख लीजिए यहाँ अगर 25 रखते हैं, चूंकि इसको काटने वाला वैल्यू होना चाहिए, तो x के जगह अगर आप 25 रखते हैं यहाँ पे, ठीक है, तो 25 से 500 को काटिएगा कितना बार में कट जाएगा, 20 बार में कट जाएगा। X के जगह 25 तो 25 माइनस पाँच यहाँ कितना हो जाएगा, 20 हो जाएगा। तो 500 में 20 से भाग करिएगा, यहाँ 25 हो जाएगा, और 25 और 20 में अंतर कितना का, 5 का। तो बाई ऑप्शन हमें एक यह पता चला कि x के जगह क्या रखना पड़ेगा हमें, 25, यानी छात्रों का संख्या 25 था, लेकिन बोला है पिकनिक में कितने छात्र शामिल हुए, तो 25 छात्र योजना बनाया था, 5 घट गया, यानी 20 छात्र ही आपके क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। क्या होगा, 20 छात्र जो है वह पिकनिक में शामिल हुआ है। योजना कितना छात्र बनाया, योजना बनाया है आपका कुल मिलाकर के पच्चीस छात्र। अगला देख लीजिए, एन के पास के से पी रुपए अधिक, एन के पास जो है वह के से पी रुपए अधिक, यानी एन और के के बीच जो रुपए है उसके बीच में अंतर पी का है। आगे देखिए, और एन और के के पास कुल उपलब्ध क्यू, और एन और के के पास कुल उपलब्ध राशि कितना है, कुल उपलब्ध राशि जो है पी है, प्लस वाला वैल्यू ऊपर रखे माइनस वाला नीचे रखे। एन और के के, के के पास कुल उपलब्ध राशि क्या है आपका, कुल उपलब्ध राशि आपका क्यू है, ठीक है। हमें बताना है के के पास कितना, यानी किसका मान बताना है, के का मान। तो एक बात हम आपको बता दें कि कभी भी क्वेश्चन में ए प्लस बी का मान, मान लीजिए कि एक्स दे रखा है और ए माइनस बी का मान अगर वाई दे रखा है और आपसे ए का मान जो कि प्लस में है वह पूछे, तो इस दोनों को जोड़ करके दो, दो से भाग करिए, यानी x plus y by two. और अगर बी का जो कि एक जगह माइनस में इसका मान पूछे तो फिर दोनों को घटा करके दो से भाग करिए। तो यहाँ देख लीजिए क्या पूछा है, के का मान पूछा है, तो के का मान पूछा है तो हम क्या करेंगे, दोनों को घटाइए, यानी क्यू माइनस पी, यानी प्लस वाले में से माइनस वाला घटाइए और बट्टा दो करिए, यही आपके क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, Q minus P by two विकल्प डी। आगे देखिए, एक चोर एक पुलिसकर्मी से 400 मीटर आगे है। चोर पुलिसकर्मी को देखता है और भागना शुरू कर देता है। पुलिसकर्मी तुरंत उसके पीछा करना पीछा करने लगता है। यदि चोर की चाल देखिए, चोर का चाल है 10 किलोमीटर प्रति घंटा और पुलिसकर्मी का चाल है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, तो पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितना दूरी तय किया होगा? पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितना दूरी तय किया होगा? तो जब भी चोर पुलिस वाला क्वेश्चन होगा ना, तो हम लोग एक फॉर्मूला यूज यहाँ पे करते हैं कि पकड़ने में लगा समय यानी कैचिंग टाइम, पकड़ने में लगा समय मतलब कैचिंग टाइम, कैच करने में लगा समय क्या होता है, यह होता है आपका मोर डिस्टेंस। क्या होता है, more distance, D for distance समझिएगा, बट्टा मोर स्पीड, मोर डिस्टेंस बट्टा मोर स्पीड। अब यहाँ पे देखिए मोर डिस्टेंस के जगह क्या रखते हैं, चोर पुलिस के बीच में जितना अधिक दूरी होगा, तो चोर पुलिस से कितनी अधिक दूरी पर है, 400 मीटर की दूरी पर है, तो यह आपका मोर डिस्टेंस हो गया। चोर पुलिस के बीच में जितना अधिक दूरी होगा वह मोर डिस्टेंस। और मोर स्पीड क्या लिखेंगे, पुलिस का चाल चोर के चाल से जितना अधिक होगा, या पंद्रह है या दस है, कितना अधिक है, पाँच, लेकिन चूंकि किलोमीटर पर आवर में इसलिए पाँच बट्टा अठारह से गुना कर दिए, क्योंकि ऊपर जो वैल्यू है वो आपका मीटर पर सेकेंड में है, तो नीचे जो वैल्यू था उसको भी मीटर पर सेकेंड में लाने के लिए क्या किए, पाँच बट्टा अठारह से। अब पंचे पच्चीस, पच्चीस से इसको काटिएगा कितना बार में कट जाएगा, सोलह बार में, मीटर से मीटर कैंसिल, सोलह नीचे बट्टा के नीचे बट्टा में अठारह है ऊपर जाएगा, यानी कि सोलह गुना अट्ठारह सेकेंड, सोलह गुना अट्ठारह सेकेंड में जो है वह चोर पकड़ा जाएगा। किसके द्वारा, पुलिस के द्वारा। बोला है पुलिसकर्मी द्वारा पकड़े जाने से पहले चोर कितनी दूरी तय तय कर चुका है।
अब आंसर देखिए, चोर के द्वारा तय दूरी बताइए। चोर का स्पीड क्या है? चोर का स्पीड है 10 किलोमीटर पर आवर, तो 10 गुना पाँच बट्टा अठारह, यही तो चोर का स्पीड होगा मीटर पर सेकेंड में। चोर का स्पीड मीटर पर सेकेंड में तो यही होगा ना। तो इस चाल से चोर जो है वह सोलह गुने अट्ठारह सेकेंड, सोलह गुने अट्ठारह सेकेंड तक भागा है। तो चाल गुना इस चाल से इतने समय में जितना दूरी तय करेगा उतना ही चोर के द्वारा तय दूरी होगा। सेकेंड से सेकेंड कैंसिल, अट्ठारह से अट्ठारह कैंसिल हो गया। यहाँ पे देख लीजिए सोलह पंचे अस्सी, अस्सी में दस से गुना करिएगा कितना हो जाएगा आठ सौ मीटर। यानी चोर के द्वारा तय दूरी आपका कितना, चोर के द्वारा तय दूरी 800 मीटर हो जाएगा। पकड़ने में लगा समय मोर डिस्टेंस बटा मोर स्पीड। मोर डिस्टेंस का मतलब होता है कि दोनों के बीच में कितना अधिक दूरी है। चोर पुलिस भाग आ, चोर भाग रहा है, पुलिस पकड़ रहा है, तो जब पुलिस भागना पकड़ना शुरू किया उससे पहले तक में चोर कितना अधिक भाग चुका है, 400 मीटर, तो यह मोर डिस्टेंस हो गया। बट्टा मोर स्पीड यानी पुलिस का चाल चोर के चाल से जितना ज़्यादा होगा, 5 किलोमीटर पर आवर में है इसलिए पाँच बट्टा अठारह से गुना किए। आगे चलिए अगला सवाल देखिए, बोला एक राशि का एक चौथाई दो परसेंट ब्याज पे। देखिए एक चौथाई कहने का मतलब कि चार भाग में से एक भाग, तो चार भाग में से एक भाग दो परसेंट पे यानी कि दो प्रतिशत ही रह जाएगा, और शेष को तीन परसेंट, तो चार में से एक भाग हटा दिए तो बचा कितना, तीन, और तीन दूना छः, तो छः परसेंट हो जाएगा। फिर से समझिएगा इसको, बोला है कि दो परसेंट एक राशि का एक चौथाई दो परसेंट, एक राशि का एक चौथाई यानी चार में से एक भाग जो है वह दो परसेंट राशि पर उधार दिया गया तो एक गुना दो परसेंट ब्याज मिलेगा। अब शेष राशि कितना बचा, तो चार में से एक भाग दे चुका है तो बचा तीन, इस शेष भाग को तीन परसेंट पर, तो तीन गुना तीन इतना प्रतिशत ब्याज शेष राशि से मिलेगा। कुल ब्याज कितना मिल जाएगा, इसको प्लस कर दीजिए। अब टोटल ब्याज हमें बताना है पूरी राशि में, तो पूरी राशि कितना है चार, तो चार से भाग कर लीजिए, औसत निकल जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या वैल्यू है, तीन तिया नौ और दो एकम दो, नौ दो ग्यारह, ग्यारह बट्टा चार, ग्यारह बट्टा चार प्रतिशत, इसका मान क्या हो जाएगा चार दूना आठ, दो सही तीन बट्टा चार प्रतिशत जो है वो आपका क्या मिलेगा, पूरी राशि का औसत ब्याज। औसत ब्याज निकालना है यानी कि चार से भाग करेंगे ना, पहले भाग से इतना ब्याज, शेष भाग से इतना इतना ब्याज, टोटल जो ब्याज है वह कितने भाग का है, चार भाग का, तो चार से भाग करेंगे तभी तो औसत ब्याज निकलेगा। आगे देखिए, एक आदमी तीन अलग अलग योजनाओं में छः साल, दस साल, बारह साल के लिए क्रमशः दस परसेंट, बारह परसेंट और पंद्रह परसेंट साधारण ब्याज पर पैसा निवेश करता है। प्रत्येक योजना के पूरा होने पर उसे समान ब्याज मिलता है, तो निवेश का अनुपात बताइए, निवेश का अनुपात बताइए। ठीक है, हम मान लेते हैं कि पहला बार वह निवेश करता है एक सौ रुपये, ठीक है, पहला बार निवेश कितना करता है एक सौ रुपये, प्रत्येक का ब्याज जो है वो बोला है कि समान है। ठीक है, आप बताइए कि छह साल में दस प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज कितना हो जाएगा, साठ प्रतिशत हो जाएगा। तो मान लेते हैं कि पहला मूलधन एक्स है तो एक्स का साठ प्रतिशत ब्याज आपका मिल गया।
दूसरा मूलधन हम वाई मान लेते हैं, वाई रुपए जो है 10 साल में 12 परसेंट वार्षिक दर से कितना ब्याज हो जाएगा, 12 गुने दस एक सौ बीस परसेंट। तीसरा राशि हम जेड मान लिए, इस राशि का ब्याज कितना मिलेगा, 12 साल के लिए दिया गया है 15 परसेंट, तो 12 गुने पंद्रह एक सौ अस्सी परसेंट ब्याज मिलेगा इस राशि पर। और तीनों का जो ब्याज है वो आपस में क्या है, बराबर है। ब्याज कैसे निकालते हैं, रेट गुने टाइम। तो बोला है कि एक आदमी तीन अलग अलग योजनाओं में छः साल, दस साल, बारह साल के लिए क्रमशः दस परसेंट, बारह परसेंट और पंद्रह परसेंट साधारण ब्याज पर निवेश करता है। यदि प्रत्येक योजना के पूरा होने पर उसे समान ब्याज मिलता है तो निवेश का अनुपात बताइए। निवेश का तो निवेश हम मान लिए कि एक्स, वाई और जेड रुपए निवेश किया तीनों तीनों योजना में। अब पहले योजना पे कितना परसेंट ब्याज मिलेगा, छह साल के लिए दस परसेंट तो साठ परसेंट, पहले योजना का साठ परसेंट यानी निवेश का साठ परसेंट, दूसरा बार निवेश का एक सौ बीस परसेंट। अब यहाँ जो वैल्यू कट रहा है उसको काटिए, प्रतिशत यहाँ भी है, प्रतिशत सब जगह है तो कटेगा ही। साठ से काटिए, साठ दूना एक सौ बीस, साठ एकम साठ होगा ना, साठ एकम साठ हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस और साठ तिरिक एक सौ अस्सी। आपके पास क्या बच रहा है अब, यहाँ पे वन में एक से गुना करिएगा, एक्स बराबर टू वाई बराबर तीन गुना जेड, थ्री जेड हो जाएगा। हमें बताना है निवेश का अनुपात यानी एक्स अनुपात वाई अनुपात जेड का मान कैसे निकालेंगे। जब आपस में बराबर होगा, एक्स का मान निकालना होगा, एक्स को ढकेंगे बाकी का गुना तो दो तिया छः हो जाएगा। वाई का मान वाई को ढकेंगे बाकी का गुना तीन में एक से गुना करेंगे तीन। जेड का मान निकालना होगा, जेड को ढकेंगे बाकी का गुना, यानी निवेश का अनुपात हो जाएगा छः अनुपात तीन अनुपात दो। तीनों के निवेश का अनुपात क्या होगा, छः अनुपात तीन अनुपात दो। आगे बोला एक वृत्त की त्रिज्या इतनी बढ़ जाती है कि परिधि पाँच परसेंट, परिधि पाँच परसेंट बढ़ने का मतलब है, ध्यान रखिएगा कि वृत्त के त्रिज्या में, ठीक है, त्रिज्या हो गया, व्यास हो गया और परिधि हो गया, पेरीमीटर में एक समान वृद्धि होता है। जैसे अगर हम इसमें वृद्धि करते हैं दस प्रतिशत का, त्रिज्या में अगर दस परसेंट की वृद्धि करेंगे तो व्यास भी दस परसेंट बढ़ेगा, परिधि भी दस परसेंट बढ़ेगा। अगर हम व्यास दस परसेंट बढ़ाते हैं तो त्रिज्या और परिधि दोनों दस परसेंट बढ़ेगा। अगर हम परिधि को दस परसेंट बढ़ाते हैं तो व्यास और त्रिज्या दोनों परसेंट, दोनों दस परसेंट बढ़ेगा। तो यहाँ बोला कि परिधि दस परसेंट बढ़ जाता है, इसका मतलब त्रिज्या, परिधि पाँच परसेंट बढ़ जाता है, इसका मतलब कि त्रिज्या भी क्या होगा, त्रिज्या भी आपका पाँच परसेंट बढ़ रहा होगा। अगर परिधि को पाँच परसेंट बढ़ाएंगे तो त्रिज्या भी कितना बढ़ेगा, पाँच परसेंट। हमें बताना है कि क्षेत्रफल कितना बढ़ेगा, तो क्षेत्रफल में वृद्धि का फॉर्मूला होता है, देखिए पाँच प्लस पाँच जोड़ पाँच गुने पाँच बट्टा सौ। क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि, हम इस फॉर्मूला का उपयोग कर लेंगे। पाँच प्लस पाँच कितना हो जाएगा, दस, और प्लस पाँच गुने पाँच पच्चीस, पच्चीस में सौ से भाग करेंगे दो अंक के बाद दशमलव, दस दशमलव दो पाँच। तो दस दशमलव दो पाँच प्रतिशत का वृद्धि आपका किसमें हो जाएगा, क्षेत्रफल में हो जाएगा। क्षेत्रफल में परसेंटेज वृद्धि निकालने के लिए हम लोग कौन सा फॉर्मूला यूज करते हैं, ए बी। तो ए बी फॉर्मूला का स्टैंडर्ड फॉर्म है ए प्लस बी जोड़ ए बी बट्टा सौ, ए प्लस बी जोड़ ए बी बट्टा सौ। तो जब भी बोले कि त्रिज्या में वृद्धि हो गया, क्या बोले कि त्रिज्या में वृद्धि, क्षेत्रफल में कितना का वृद्धि होगा, तो जो त्रिज्या में वृद्धि होगा वही आपका ए का भी मान होगा, बी का भी मान होगा, और ए और बी का मान पता अगर लग गया है तो यहाँ पे हम लोग रख देंगे। अगर मान लीजिए बोला जाए कि पाँच प्रतिशत की कमी, तो फिर हम क्या करेंगे, ए का मान भी माइनस पाँच करेंगे, बी का मान भी माइनस पाँच, और जब दोनों माइनस में रहेगा तो यहाँ प्लस, यहाँ वाला जो चिन्ह है ना वह ए और बी के चिन्ह का गुणनफल, अगर दोनों माइनस में तो प्लस, दोनों प्लस में तो भी प्लस, अगर दोनों में से एक एक प्लस में एक माइनस में तभी यहाँ माइनस होगा। अब आगे देख लीजिए, यहाँ पाँच गुने पाँच यानी कि पच्चीस, और बट्टा क्या लिखेंगे, बट्टा यहाँ पे सौ लिखेंगे। यहाँ आपका माइनस पाँच माइनस पाँच क्या हो गया, माइनस दस प्लस पच्चीस में सौ से भाग करेंगे जीरो पॉइंट टू फाइव। अब दस में से एक प्लस में एक माइनस में दो घटा लेंगे, दस में से दशमलव दो पाँच माइनस करिएगा नौ दशमलव सात पाँच, इस फॉर्म में माइनस में, यानी इतने परसेंट का कमी हो जाएगा क्षेत्रफल में, ठीक है। तो क्षेत्रफल में अगर आपको यहाँ पे वृद्धि निकालना होगा कि कितने परसेंट का वृद्धि होगा, तो हम इस फॉर्मूला का उपयोग यहाँ पे कर लेंगे। तो यह था इस सेट का आखिरी क्वेश्चन। इस वीडियो में इतना ही। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहिए। तो मिलते हैं अगले क्लास में फिर से इसके अगले कड़ी के साथ। Thank you, जय हिंद।